स्वागत करता हूं सभी साथियों का एक बार पुनः Bharti Vision Classes में। आज हम जैनेन्द्र जी का बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास त्यागपत्र लेकर आ गए हैं। बहुत ही बेहतरीन उपन्यास है। इस उपन्यास को हम निचोड़ अध्ययन करेंगे। यह क्लास bihar stet paper 2 की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि परीक्षा का समय अब लगता है लगभग एक सप्ताह का समय बचा हुआ है। तो जितने भी साथी हैं त्यागपत्र उपन्यास को पढ़ लीजिए, यहाँ से एक या दो प्रश्न निश्चित आने वाले हैं। साथ ही साथ जो विद्यार्थी जिनका सिलेबस में त्यागपत्र उपन्यास लगा हुआ है तो उनके लिए भी यह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सभी साथी आज की इस क्लास से जुड़ जाएं। आज हम इस क्लास में त्यागपत्र उपन्यास का निचोड़ अध्ययन करेंगे। सबसे पहले लेखक परिचय देखेंगे, उसके बाद पात्र परिचय देखेंगे, संपूर्ण कथासार देखेंगे, प्रमुख संवाद देखेंगे जो उपन्यास में आए हैं, और अंत में mcq भी करेंगे। यानी बहुत ही बेहतरीन क्लास होने वाला है, तो सभी साथी आज के इस क्लास से जुड़ जाएंगे। चलिए अब हम चलते हैं त्यागपत्र उपन्यास की ओर। तो त्यागपत्र उपन्यास जो है जैनेन्द्र जी का उपन्यास है। जैनेन्द्र जी का जन्म जो हुआ था 2 जनवरी 1905 कोडिया कोड़ियालगंज उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यु 24 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी उत्तर प्रदेश में हुई। इनका मूल नाम क्या था याद रखिएगा, तो जैनेंद्र कुमार जी का मूल नाम जो था वो आनंदीलाल था। यहाँ से भी प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न आ जाते हैं, इसलिए इसे भी जानना बहुत ही जरूरी है। एक और महत्वपूर्ण बिंदु है, एक एक तथ्य को आप देखिएगा, सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को हम लेकर आए हैं, तो जितने भी साथी हैं एक एक तथ्य पर ध्यान देना। तो पहला महत्वपूर्ण तथ्य है जो कई बार यहाँ से परीक्षा में प्रश्न आ चुका है, जैनेंद्र कुमार हिंदी में मनोविश्लेषणवादी उपन्यास के जनक माने जाते हैं। इनको मनोविश्लेषणवादी उपन्यास का जनक कहा जाता है, यानी यह एक मनोवैज्ञानिक कथाकार हैं, याद रखिएगा, यानी मनोविश्लेषणवादी के जनक इनको कहा जाता है उपन्यास का। और ये मनोविश्लेषणवादी क्या है तो कथाकार माने जाते हैं। आगे है फांसी जैनेंद्र कुमार जी का जो है प्रथम कहानी संग्रह है और परख जैनेंद्र कुमार जी का प्रथम उपन्यास है। अब जैनेंद्र कुमार के जितने भी उपन्यास है उसकी हम चर्चा कर लेते हैं। आज हम पढ़ेंगे इनकी उपन्यास त्यागपत्र को बेहतरीन तरीके से, फिर भी इनके जितने भी उपन्यास है उसकी भी हम चर्चा कर लेते हैं। इनका पहला उपन्यास है परख, जिसका समय सीमा दिया गया उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था। तो ये बाल विधवा कट्टो की सच्ची और अधूरी प्रेम कहानी इसमें चित्रित किया गया है। इसमें प्रमुख पात्र में कट्टो, सत्यधन जो मास्टर जी हैं, बिहारी और गरिमा है। अगला है सुनीता 1936, इसमें पुरुष यौन उत्तेजना और निसता निसंतानता से संबंधित है। इसमें प्रमुख पात्र श्रीकांत, ये आपका सुनीता और हरिप्रश्न है। इस उपन्यास में सुनीता जो है हरि पर हरिप्रश्न के सम्मुख क्या होती है, नंगा भी होती है, मतलब निर्वस्त्र होती है, इसमें यह चर्चा है। तो हो सकता है परीक्षा में यहाँ से भी प्रश्न पूछ दे, तो याद रखिएगा ये सुनीता जो उपन्यास है इससे यह प्रसंग को, यह प्रसंग उसी में शामिल है। अगला है त्यागपत्र, जिसको आज हम पढ़ेंगे। इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी। इसमें अनमेल विवाह के दुष्परिणाम की कहानी है। इसके प्रमुख पात्र में प्रमोद, मृणाल और शीला हैं। अगला उपन्यास है कल्याणी। कल्याणी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस। यह स्त्री जीवन में पति का प्रेम ना मिलना, ये सब चित्रित है। इसमें कल्याणी असरानी है। अगला है सुखदा, उन्नीस सौ, यहाँ उन्नीस सौ, ये थोड़ा उन्नीस सौ बावन है, उन्नीस सौ बावन ईस्वी। इसमें वैवाहिक असमानता तथा अनमेल विवाह का इसमें चित्रण किया गया है। इसके प्रमुख पात्र में सुखदा और श्रीकांत हैं। अन्य उपन्यास इनका है विवर्त, यशवर्धन, मुक्तिबोध, अनंतर, अनाम स्वामी और दशार्क। तो याद रखिएगा ये सभी इनके उपन्यास हैं। तो ये सभी उपन्यास को आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आपका सिलेबस में अगर जैनेंद्र कुमार जी का एक उपन्यास लगा हुआ, सभी उपन्यासों को भी आप याद कर लेना कौन कौन उपन्यास हैं। परख, सुनीता त्याग, कल्याणी, सुखदा, विवर्त, इसके अलावा जयवर्धन, मुक्तिबोध, अनंतर, अनाम स्वामी और दशार्क। अब आगे चलते हैं। अब हम सीधा सीधी डायरेक्ट त्यागपत्र उपन्यास की ओर बढ़ते हुए त्यागपत्र उपन्यास के जो प्रमुख तथ्य है उसे पहले हम देख लेते हैं, जहाँ से अक्सर परीक्षा में प्रश्न आते हैं। तो त्यागपत्र उपन्यास अनमेल विवाह के दुष्परिणाम की कहानी, यानी त्यागपत्र उपन्यास में अनमेल विवाह की दुष्परिणाम की कहानी है। जैनेन्द्र ने इस उपन्यास में नारी समस्याओं का उद्घाटन किए हैं। त्यागपत्र उपन्यास व्यक्ति प्रधान यानी मनोविश्लेषणवादी उपन्यास है। त्यागपत्र उपन्यास एक स्त्री यानी मृणाल जो है कि आत्मपीड़न और दया भाव की कथा है। त्यागपत्र नारी प्रधान उपन्यास भी माना जा सकता है। त्यागपत्र उपन्यास पर सर, देखिए त्यागपत्र उपन्यास जो है सर एम दयाल जो चीफ जज की पद से इस्तीफा देने की कथा को इसमें संजोया गया है। यानी इसमें आपको जब पढ़ाएंगे तो जो प्रमोद है, प्रमोद की कथा है, प्रमोद संपूर्ण वाचक है, तो वही सर एम दयाल आगे जाकर बनता है जो चीफ जज है। जब उसे पता चलता है कि मृणाल, उसकी जो बुआ मृणाल की मृत्यु हो गई है, तो वह अपने आप पर उसे शर्मिंदगी महसूस होता है और वह क्या करता है तो अपने जज के पद से इस्तीफा दे देता है। आगे बढ़ते हैं। त्यागपत्र उपन्यास एक नारी की अतृप्त जीवन की करुण कथा भी है, और नारी की अतृप्त जीवन की करुण कथा भी है। और कुल मिलाकर कह सकते हैं इसमें जो नारी नारी बार बार, तो समझ लीजिएगा इसमें मृणाल की चर्चा है। इस उपन्यास की नायिका मृणाल है तथा उसकी, उसका भतीजा प्रमोद क्या है तो नायक है, याद रखिएगा।
तो याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। नायिका कौन है? तो मृणाल, और भतीजा जो उसका प्रमोद है वो नायक है। यानी त्यागपत्र उपन्यास की नायिका मृणाल और नायक प्रमोद। इस उपन्यास में मृणाल के भाग्यहीन तथा त्यागमय जीवन के को दर्शाया भी गया है। अगला महत्वपूर्ण तथ्य है, इस उपन्यास की संपूर्ण कथा त्याग के कारणों से चारों ओर घूमता रहता है। यानी मृणाल को भी बहुत जगह त्यागा जाता है, एक जगह वह रह नहीं पाती है, सभी जगह उनको निकाल दिया, यानी सभी जगह वो त्याग करते जाती है, अर्थात उन्हें निकाल दिया जाता है। इसके अलावा अंत में भी जब प्रमोद जो है वो भी इस उपन्यास जो उसी के जीवन से संबंधित है, वह क्या करता है, जब मृणाल की मृत्यु होती है तो वो भी अपने जज के जो पद है उससे क्या करता है तो त्याग दे देता है। तो इसलिए इसका नाम भी पड़ा है त्यागपत्र, क्योंकि इसकी संपूर्ण कथा त्याग के कारणों से चारों ओर क्या है, इसकी संपूर्ण कथा घूमता रहता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब पात्र योजना देखते हैं, पात्र परिचय। सबसे पहले प्रमोद उपन्यास का नायक है तथा कथावाचक है, संपूर्ण कथावाचक है उपन्यास का। सर एम दयाल चीफ जज है, जो सर एम दयाल के नाम से, मतलब ये ये जो इसकी कथा है सर एम दयाल की <clears throat> त्याग देने की कथा है, परंतु यहाँ लेखक ने इस इसमें सर एम दयाल की जगह पर उसे प्रमोद से क्या किया है तो कैरेक्टर को प्रमोद बना दिए। जो मृणाल की मृत्यु हो जाने पर जजी का जो पद है, जज का पद है, उसे त्याग पत्र दे देते हैं। मृणाल प्रमोद की बुआ है, क्या है तो मृणाल जो है प्रमोद की बुआ है। प्रमोद मृणाल की हर समय सहायक बने रहते हैं। प्रमोद जो है मृणाल के लिए हर समय सहायक रूप में इसमें बना हुआ है उपन्यास में। वह बार बार मृणाल को अपने घर लाना चाहता है, परंतु वो आती नहीं है। मृणाल का प्रेम पत्र मृणाल का प्रेमी के पास लेकर जाते जाता जाने का भी काम करता है और वहाँ से लेकर भी आने का काम करता है, परंतु इसे पता नहीं होता इसमें लिखा क्या है। बुआ मृणाल की खोज खबर करने वाला, और हमेशा बुआ मृणाल की खोज खबर करने का भी जो एक प्रकार से जो कैरेक्टर आया है वो प्रमोद का ही आया है। अब हम चलते हैं दूसरी इसमें, क्योंकि इसमें पात्रों की संख्या बहुत ही कम है। मृणाल, इसे लघु उपन्यास भी कहा जा सकता है। तो मृणाल उपन्यास की नायिका तथा प्रमोद की बुआ है। शीला का भाई की प्रेमिका तथा उससे यौन संबंध बनाती है, यानी शीला का भाई से प्रेम करती है और धीरे धीरे क्या होता है, प्रेम जितना आगे बढ़ते जाता है अंत में यौन संबंध भी यानी शारीरिक संबंध भी बना लेती है। प्रमोद के पिता मृणाल का विवाह एक उम्रदराज विदुर से कर देते हैं, जो पहले से विदुर एक प्रकार से कह सकते हैं जिसकी पत्नी पहले से मर गई होती है, उसी विदुर से क्या करते हैं, प्रमोद के पिता मृणाल का विवाह कर देते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इससे पता चल जाता है कि शीला का भाई से इसका प्रेम प्रसंग चल रहा है, अतः वह क्या करते हैं तो मृणाल का विवाह कर देते हैं। मृणाल अपना स, मृणाल जो है अपना ससुराल में एक मृत बच्चे को जन्म देती है जिससे पति पत्नी में दरार पैदा हो जाता है। यानी मृणाल जब अपनी ससुराल जाती है तो वहाँ पर जाने के बाद वो मृत बच्चे को जन्म दे, देती है जिससे पति पत्नी में दरार पैदा भी हो जाता है। एक एक तथ्य इसमें छूट गया, मृणाल को याद रखना, मृणाल को प्यार से, मृणाल को प्यार से क्या, तो मृणाल को प्यार से जो प्रमोद के पिता हैं यानी मृणाल के भाई मीनी कहकर भी पुकारते हैं, यह भी याद रखना मीनी, क्योंकि परीक्षा में यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है। अब मृणाल को बेंतों से पिटाई कौन करती है, जब उसे पता चल जाता है कि वह शीला के भाई के यहाँ बहुत देर से रह, ज़्यादा देर तक रह जाती है, फिर नौकर को भेजा जाता है बुलाने के लिए, और जब नौकर लेकर आता है तब प्रमोद की जो माँ है वह मृणाल को बेंतों से बहुत पीटती भी है और उस दिन से मृणाल का कॉलेज वगैरह जाना बंद हो जाता है, स्कूल जाना बंद कर दिया जाता है, उस घर में ही रहती है। और पाँच छः महीने के बाद उसके जो भाई है यानी प्रमोद के पिता, उसका विवाह भी कर देते हैं। तो यह पॉइंट भी याद रखिएगा, पति पत्नी में दरार पैदा होने के कारण था, एक मृत बच्चे को जन्म देती है। पति द्वारा त्यागे जाने पर एक कोयला बेचने वाले बनिए के साथ रहती है जिससे वह पुनः गर्भवती होती है। अब ऐसा होता है कि जब पति को पता चल जाता है, एक बात और इसमें छूट गया है कि याद रखिएगा, मृणाल को उसका पूर्व प्रेमी जो है यानी शीला का भाई प्रेम पत्र भी भेजता है और उस प्रेम पत्र को पढ़कर पढ़कर फिर क्या करती है मृणाल, उस प्रेम पत्र को अपने पति को इसकी जानकारी देती है, यानी वह उस प्रेम पत्र को अपने पति को भी दिखाती है, जिससे पति को मृणाल के चरित्र पर शक होता है। इसी कारण होता है कि दरार पैदा हो जाता है और पति कहता है कि तुम यहाँ से चले जाओ, यानी उसका त्याग कर देता है उसका पति और कहता है तुम मायके चले जाओ। फिर मृणाल अपना मायके ना जाकर क्या करती है, आत्महत्या करने के लिए सोचती है, परंतु आगे फिर कोयले वाला जो है, कोयला बेचने वाला एक बनिया है, वह क्या करता है, मृणाल का सहारा बनता है, वो उसी के साथ ही रहने लगती है। और वहाँ रहने के बाद फिर मृणाल का बनिए से भी शारीरिक संबंध बनता है जिससे वह गर्भवती होती है। अब नाटक के अंत में मृणाल की मृत्यु निर्धन व नीच जाति या फिर कह सकते हैं निर्धन व नीच जाति के अलावे जहाँ पर अपराधी लोग रहा करते थे वैसी गांव में एक गंदी कोठरी में हो जाती है। तो ये मृणाल का था पात्र परिचय। अब हम आगे बढ़ते, शीला मृणाल की सहेली है और मृणाल की प्रेमी की बहन है। शीला का भाई मृणाल का प्रेमी तथा सिविल सर्जन में नौकरी करता है। शीला का भाई तथा मृणाल के जीवन को नरक बनाने वाला पात्र है, यानी शीला के भाई के कारण ही मृणाल का जीवन नरक बनता है, क्योंकि शीला का भाई शादी से पहले ही मृणाल को क्या करता है तो मृणाल के साथ प्रेम संबंध बनाता है, जिसके कारण इसका और इसी का पत्र जो है मृणाल के पति को मिल जाता है, जिसके कारण मृणाल का जीवन क्या होता है, नरक बन जाता है, हर जगह उसे त्यागा जाता है। विवाह न करने की कसम खाने वाला, और वह मृणाल से भी कहता है कि मैं जीवन भर विवाह नहीं करूंगा, अगर तुम्हें किसी चीज़ की कभी भी ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर याद करना। परंतु अंत में यह भी भूल जाता है, सिविल सर्जन यह भी मृणाल को भूल ही जाता है।
आगे प्रमोद के पिता मृणाल के क्या है तो भाई हैं। अन्य पात्र में प्रमोद की माँ है, बनिया है, मृणाल का पति है। तो ये सभी पात्र हैं। मुख्य पात्र के रूप में कह सकते हैं कि मृणाल, प्रमोद है ना, यही मुख्य पात्र है। संपूर्ण कथा में मुख्य पात्र के रूप में कह सकते हैं मृणाल और प्रमोद ही हैं। इसके अलावे मृणाल के भाई और मृणाल के जो है एक प्रकार से प्रमोद की माँ आई है, यानी बाकी मुख्य पात्र में मृणाल और प्रमोद ही हैं। अब संपूर्ण कथा वस्तु को हम देखते हैं आगे बढ़कर। त्यागपत्र उपन्यास की कथा प्रमोद और उनकी बुआ मृणाल की है, यानी इसकी कथा जो है प्रमोद और उनकी बुआ मृणाल की है। कथावाचक स्वयं प्रमोद है। कौन है? प्रमोद है। मृणाल के माता पिता के मर जाने के कारण बाद मर जाने के बाद मृणाल को उसके भाई ने पाला था। यानी मृणाल के जो माता पिता जो है बचपन में ही क्या होते हैं, मर जाते हैं, जिसके कारण मृणाल को कौन पालता है तो उसका बड़ा भाई ही पालता है, यानी प्रमोद के पिता। मृणाल अंग्रेजी स्कूल में पढ़ती थी। मृणाल अपनी सहेली शीला के यहाँ हमेशा जाया जाती रहती थी, जिसके कारण मृणाल शीला के भाई से प्रेम करने लगती है। अब ऐसा होता है तो मृणाल जो है अपनी सहेली शीला के घर जाती रहती है। अब वहाँ उसका भाई भी होता है, तो भाई के साथ धीरे धीरे क्या होता है तो मृणाल का मृणाल और दोनों और उसका शीला का भाई में प्रेम हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। अब ऐसा होता है कि मृणाल सी मृणाल जो है शीला के भाई से प्रेम के साथ साथ यौन संबंध भी बना लेती है, जिसका पता चलने पर प्रमोद के पिता मृणाल का विवाह क्या करते हैं, किसी अधेड़ उर्मदराज विदुर व्यक्ति से करा देते। अधेड़ मतलब मोटा आदमी है ना, और उर्मदराज विदुर व्यक्ति से करा देते हैं। अब क्या होता है, वह ससुराल में पति के साथ रम नहीं पाती है। अब ससुराल चली जाती है, इसलिए इसका कहा गया अनमेल विवाह। वह प्रेम किसी और से करती थी और विवाह भी उसी के उम्र के हिसाब से अगर होता तो अच्छा था, परंतु कह सकते हैं कि उनके पिता की उम्र का एक अधेड़ उर्मदराज यानी ज़्यादा उम्र का एक व्यक्ति जो विदुर है उससे करा दिया जाता है, जिसके कारण ससुराल में भी अपने पति के साथ मृणाल रम नहीं पाती है। एक दिन मृणाल को शीला का शीला के भाई का प्रेम पत्र मिलता है, जिसे वह बिना कुछ सोचे अपने पति को दिखा देती है। अब ऐसा होता है कि जब वो ससुराल में रहती है, ससुराल में भी उसे लगभग मार खाना ही पड़ता है, ऐसा भी उपन्यास में पता दिया हुआ है। लेकिन ऐसा होता है कि एक बार क्या करता है, शीला का जो भाई है प्रेम पत्र भेजता है किसके पास, तो मृणाल के पास। अब मृणाल क्या करती है, बिना कुछ सोचे समझे वो अपने पति को दिखा देती है उस पत्र को।
जिससे पति पत्नी में दरार हो जाता है। जब पति उस पत्र को पढ़ता है तो दरार हो जाता है। पति मृणाल पर लांछन या फिर कह सकते हैं कि चरित्रहीनता पर आरोप आरोप लगाते हुए उसे नैहर लौट जाने को कहता है, यानी मायके लौट जाने को कहता है। मृणाल को जब उसका पति त्याग कर देता है तो उसका सहारा एक कोयला बेचने वाला बनिया बनता है। यानी मृणाल को जब उसका पति कहता है तुम मायके चले जाओ या फिर यहाँ से चले जाओ, मैं अब तुम्हें नहीं रखूँगा, तो मृणाल अपने मायके ना जाकर आत्महत्या करना चाहती है, परंतु बीच में फिर कोयला वाला बनिया आता है जो मृणाल को देखकर क्या करता है, उसकी सुंदरता को देखकर हो सकता है एक लालच में आ जाता है और उसे क्या करता है, अपने साथ रख लेता है। <clears throat> वह बनिए के साथ एक छोटी सी गंदी कोठरी में रहती है। प्रमोद मृणाल को खोजते खोजते उस कोठरी में पहुंच जाता है। देखिए प्रमोद जो हमेशा मृणाल का सहायक रहा है, मृणाल के लिए अच्छा सोचने वाला, क्योंकि बचपन में मृणाल और प्रमोद कह सकते हैं, प्रमोद को जो प्यार मिला था मृणाल से, एक प्रकार से जो प्यार मिलना चाहिए था अपनी बुआ को बहुत मिला था, इसलिए मृणाल को प्रमोद खोजते खोजते उसी कोठरी में पहुंच जाता है जहां पर मृणाल रहती है, तथा मृणाल को वापस अपना घर साथ चलने को कहता है। मृणाल वापस प्रमोद के घर जाना अस्वीकार कर देती है। मृणाल बनिए के साथ जब बनिए के साथ रहकर जब गर्भवती हो जाती है तो वह भी मृणाल को चरित्रहीन बताकर उसे छोड़कर चला जाता है। मृणाल एक नवजात बालिका को जन्म देती है जो मात्र नौ माह में इलाज के अभाव में मर जाती है। अब मृणाल जो है वह एक नवजात बालिका को जन्म देती है बहुत परेशानी से, और वह भी नौ माह में इलाज के अभाव में क्या होती है तो वह बच्ची मर जाती है। मृणाल अपना जीवन यापन करने हेतु शहर के एक संपन्न परिवार में, अब देखिए उसके बाद क्या होता है, मृणाल शहर के एक संपन्न परिवार में बच्चों को पढ़ाने का काम करने लगती है, किंतु मृणाल के कलंकिता का पता चलने पर उस परिवार से भी निकाल दी जाती है, मतलब उस परिवार के लोग भी मृणाल को निकाल देते हैं, यानी हर जगह मृणाल को त्याग दिया गया है। देख लीजिए। अंततः मृणाल नीच वर्गों के गंदी गांव में जहां पर अपराधी तत्व के लोग रहा करते थे, जाकर एक झोपड़ी में रहने लगती है। मृणाल वहाँ बीमार रहने लगती है। प्रमोद जाकर मृणाल से वापस घर चलने को कहता है, यानी प्रमोद फिर वहाँ भी चला जाता है खोजते खोजते, और वहाँ जाकर फिर से कहता है चलो बुआ मेरे घर चलो, यहाँ तो मतलब जाने का जिद करता है, परंतु मृणाल अस्वीकार कर देती है। मृणाल प्रमोद की परीक्षा लेने परीक्षा लेने के लिए, अब देखिए मृणाल क्या करती है, प्रमोद की परीक्षा लेना चाहती है, यह मेरा कितना सहायक हो सकता है, तो उससे कुछ पैसे की मांग करती है, ये परीक्षा लेने के लिए कि कितना वो मेरे लिए सहायक है। परंतु प्रमोद पैसे न देकर मृणाल की चिकित्सा का प्रबंध करके वहाँ से चला जाता है और फिर वह मृणाल के पास कभी नहीं आता। देखिए अब ऐसा होता है कि जब वहाँ प्रमोद चला जाता है फिर मृणाल उससे पैसे की मांग करती है, सिर्फ परीक्षा लेने के लिए कि इसके अंदर कितना सहायता करने का भाव है मेरे प्रति। अब वह पैसा तो नहीं देता है, वह यह भी कहता तुम पैसे को क्या करोगी। अब वो क्या करता है, मृणाल की चिकित्सा का प्रबंध करके वहाँ से चला जाता है और फिर पुनः मृणाल की खबर लेने तक भी नहीं आता है। उसके बाद <clears throat> Mrinal जब गरीबी और दर्द भरी जीवन को त्याग कर इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चली जाती है, अर्थात मृणाल की जब मृत्यु हो जाती है, तो प्रमोद जो सर एम दयाल है, जो चीफ जज है, विरक्त होकर जजी पद को त्याग पत्र दे देता है और यही त्याग पत्र की कथा है। यानी कुल मिलाकर कह सकते हैं इसमें पूर्ण रूप से मृणाल और प्रमोद के बीच यह कथा आगे पीछे, इसकी जो संपूर्ण कथा है आगे पीछे चली है। तो मृणाल के जीवन में जो सबसे पहले मृणाल के जीवन के बारे में चर्चा करते हैं, तो मृणाल जो थी, पहला ये हो जाएगा कि मृणाल शीला के भाई से प्रेम करती है जब वो अपने नैहर में थी, ये पहला हुआ। दूसरा, मृणाल का विवाह करा दिया दिया जाता है एक विदुर व्यक्ति से। अब यहाँ से अपने घर से फिर त्याग कर गई कहाँ, तो अपने विदुर मतलब पति के पास चले गई। अब पति भी त्याग देता है, पति भी क्या करता है, तो पति भी मृणाल को त्याग देता है। अब पति के बाद जब वो त्याग देता है, मृणाल फिर कहाँ चले जाती है, फिर वहाँ से फिर मृणाल एक गंदी बस्ती में चले जाती है। अब गंदी बस्ती में जाने के बाद नहीं नहीं मृणाल का पति त्यागता तो किसके पास चली जाती है, तो बनिए के पास चली जाती है ना। अब बनिया जब त्याग कर देता है तब वो गंदी बस्ती में चली जाती है। तो मृणाल का देखिए हर जगह त्यागा जाता है इसे, यानी हर जगह। अब उसी गंदी बस्ती में अंत में क्या होता है, मृणाल की मृत्यु हो जाती है। तो इस प्रकार मृणाल की कथा से संपूर्ण ये त्यागपत्र जुड़ा हुआ है। अब इसमें कुछ प्रमुख संवाद आए हैं, उसकी भी हम चर्चा कर लेते हैं। इसे एक प्रकार से याद रखिएगा, ये लघु उपन्यास है, इसमें ज़्यादा पात्र नहीं है, मुख्य पात्र के रूप में मृणाल और प्रमोद ही कह सकते हैं। अब सबसे पहले मृणाल का यह बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है, संवाद है, जिसको तन दिया उसे पैसा कैसे लिया जा सकता है, यह मेरी समझ में नहीं आता। ये मृणाल से, यह मृणाल जो है प्रमोद से वह कहती है कि जिसको तन दिया यानी शरीर दिया उसे पैसा कैसे लिया जा सकता है, यह मेरी समझ में नहीं आता। अब फिर उसी में आगे कहती है, दान स्त्री का धर्म है, सती का आदर्श और क्या है, ये भी मृणाल ही कहती है। आगे बढ़ते हैं, नहीं भाई पाप पुण्य की समीक्षा मुझसे ना होगी, यह प्रमोद का कथन है। प्रमोद का एक और कथन है, विवाह की ग्रंथि दो के बीच की ग्रंथि नहीं है, वह समाज के बीच की भी है। ये भी किसका कथन है, तो प्रमोद का ही है। फिर है, मैं समाज को तोड़ना फोड़ना नहीं चाहती हूँ, समाज टूटा कि फिर हम किसके भीतर बनेंगे, ये मृणाल का कथन है, प्रमोद से कहती है। और अंतिम संवाद है, एक और महत्वपूर्ण संवाद है, जीवन एक परीक्षा है, कम से कम मैंने तो उसको यही बना लिया है। ये मृणाल का ही कथन है। तो ये सभी महत्वपूर्ण कथन थे। अब हम बहुविकल्पीय प्रश्न की ओर चलते हैं। यानी इस उपन्यास में जितने भी महत्वपूर्ण mcq आए हैं सभी mcq की आज हम चर्चा करेंगे, जितने भी महत्वपूर्ण mcq है। तो हम आपको प्रारंभ में बता दिए थे कि संपूर्ण कथा को देखेंगे। देखिए, यह एक लघु उपन्यास है जिसके कारण इसकी कथा बहुत जल्द समाप्त हो गई। अब हम इसके mcq की ओर चलते हैं। पहला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र का प्रकाशन वर्ष कब हुआ, यानी प्रकाशन कब हुआ? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार का उपन्यास त्यागपत्र किसके दुष्परिणाम की कहानी है? दहेज प्रथा की, बहु विवाह की, प्रेम विवाह की या अनमेल विवाह की? तो इसकी चर्चा भी हम प्रारंभ में कर दिए थे, अनमेल विवाह की। तीसरा प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र की नायिका कौन है? तो नायिका कौन है? तो मृणाल है। चौथा प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पति ने उसको अपने घर से क्यों निकाल दिया? तो इसका सही आंसर तो साफ साफ दिख रहा है, पूर्व प्रेम का पता चल जाने के कारण। जब मृणाल को उसका पूर्व प्रेमी का पत्र आता है जिसे वह क्या करती है, अपने पति को दिखा देती है, यह पता चलने पर वह क्या करता है, तो मृणाल को अपने घर से निकाल देता है। प्रश्न नंबर पाँच है, जैनेंद्र कुमार उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के भतीजे का क्या नाम था? तो ये भी बहुत आसान सा प्रश्न है, प्रमोद। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल की मृत्यु कहाँ हुई थी? अस्पताल में, अनाथ अनाथालय में, पागल खाने में, अपराधियों की गंदी गली में। तो अपराधियों की गंदी गली में अंत में वो रहती है और वहीं पर मृणाल की मृत्यु होती है। प्रश्न नंबर सात है, जैनेंद्र कुमार अपने उपन्यास त्यागपत्र में जिन समस्याओं का समस्याओं का उद्घाटन किया है वे किस समाज की है? पिछड़े समाज की, अछूत समाज की, नारी समाज की या संपन्न समाज की? तो इसका महत्वपूर्ण है प्रश्न है, इसका सही आंसर है नारी समाज की। प्रश्न नंबर आठ है, जैनेंद्र कुमार का उपन्यास त्यागपत्र किस प्रकार का उपन्यास है? समस्या प्रधान, पुरुष प्रधान, नारी प्रधान या व्यक्ति प्रधान? तो ये नारी प्रधान और व्यक्ति प्रधान दोनों है। नारी प्रधान और व्यक्ति प्रधान, यानी नारी समस्या प्रधान है और व्यक्ति प्रधान इसे कहा जा सकता है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र का निर्माण किस सामंजस्य की भूमिका में किया गया? दर्शन और मनोविज्ञान के, राजनीति और युद्ध के, इतिहास और कल्पना के या समाज और जाति के? तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो नाइन का सही जवाब होगा दर्शन और मनोविज्ञान के, क्योंकि मनोवैज्ञानिक या जहाँ मनोविज्ञान आपको मिल जाएगा तो बिल्कुल वही आंसर होगा, क्योंकि जैनेंद्र कुमार जो है मनोवैज्ञानिक कथाकार हैं और उनका त्यागपत्र उपन्यास भी एक मनोवैज्ञानिक कथा से जुड़ा हुआ है।
अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र की के शीर्षक में किसकी प्रधानता है? घटना की प्रधानता, वातावरण प्रधान, उद्देश्य प्रधान या देश काल प्रधान? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब होगा उद्देश्य प्रधान। जैनेन्द्र उपन जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र की पांडुलिपि किसके कागजों कागजों में मिली थी? Sir M Dayal, sir S Dayal, sir K Dayal या सर वाई दयाल? तो सही आंसर क्या होगा? सर एम दयाल। वही प्रमोद के पात्र के रूप में आए हैं। प्रमोद का जो कैरेक्टर है वो सर एम दयाल का ही है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र की कथा कौन कहता है? तो बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा प्रमोद। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के सभी पात्र किस प्रकार के प्राणी हैं? उदार उदार मना, दुर्बल मना, महामना या चंचल मना? तो तेरह का सही जवाब आपका हो जाएगा, तेरह का सही जवाब होगा दुर्बल मना। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि प्रमोद जब अपनी बुआ मृणाल से मिला तो वे किस प्रकार की धोती पहने थी? लाल रंग की किनारीदार, सफ़ेद रंग की किनारीदार, लाल रंग की बिना किनारीदार या सफ़ेद रंग की बिना किनारीदार? वही चीज़ हुआ। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब होगा सफ़ेद रंग की तो पहनी हुई थी और बिना किनारेदार, वो अपनी मुसीबत में थी तो यहाँ लाल रंग का कहाँ से पहनेगी। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल की देह कैसी थी? मोटी, दोहरी, एकहरी, भद्दी। तो चार यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं, कैसी देह था उनका, तो एकहरी, इसलिए बहुत सुंदर दिखती थी। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि जब मृणाल का भतीजा प्रमोद उनसे मिला तो मृणाल की आंखों में क्या थी? निराशा, चिंता, स्निग्धता या कठोरता? तो सोलह का सही जवाब हो जाएगा स्निग्धता। प्रश्न नंबर सत्रह है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र में पात्रों की संख्या कैसी है? कम है, बहुत ही कम है, अधिक है, बहुत ही अधिक है। तो इसका सही जवाब होगा बहुत ही कम है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि शीला कौन है? मृणाल की बहन, मृणाल की सखी, मृणाल के माता या मृणाल के पड़ोसिन? तो मृणाल की सखी थी यानी सहेली थी। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पतन का उत्तरदायी कौन है? मृणाल का सहपाठी, शीला, शीला का भाई या मृणाल का शिक्षक? तो शीला का भाई। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि यदि मृणाल शीला के भाई से हो जाती तो उसका जीवन कैसा होता? सुखमय, कष्टमय, प्रशंसनीय या निंदनीय? तो कैसा जीवन होता अगर उसका विवाह किससे हो जाता? तो अगर शीला के भाई से हो जाता तो जीवन सुखमय हो जाता। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल और शीला का भाई का प्रेम कैसा था? उचित, अनुचित, प्रशंसनीय या निंदनीय? तो इक्कीस का सही जवाब हो जाएगा उचित प्रेम था।
अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मीनाल की भाभी उसे किससे पीटा? बेंत से पीटा था, डंडे से, करछुली से या बेलन से? यानी जो जब उसे पता चलता है मीनाल जब ज़्यादा देर तक शीला के भाई के यहाँ रहती है, शीला के घर यहाँ रहती है और वापस आती है, आने के बाद जो प्रमोद की माँ है वो क्या करती है तो मीनाल को बहुत पीटती है। तो क्या से पीटती है उसके बारे में यहाँ बताना है। तो क्या से पीटती है तो बेंतों से मारती है, क्योंकि बेंत की चर्चा बहुत है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र मीनाल का प्रेमी और शीला का भाई क्या बन गया बाद में? प्रोफेसर बन गया, कलेक्टर बन गया, सिविल सर्जन बन गया या कमिश्नर बन गया? सही जवाब होगा सिविल सर्जन बन गया। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मीनाल का पति आयु में उससे कैसा है? छोटा है, बहुत छोटा है, बड़ा है, बहुत बड़ा है। तो इसका सही जवाब होगा बहुत बड़ा है। प्रश्न नंबर 25 को चलते हैं। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पति का शरीर कैसा है? पतला, सुडौल, मोटा, भद्दा। तो सही जवाब हो जाएगा मोटा। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल का पति कौन सा नशा करता है? शराब का, अफीम का, चरस का, हीरोइन का। तो 26 का सही जवाब हो जाएगा वो शराब का नशा करता है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि चरित्र की दृष्टि से मृणाल का पति कैसा है? पत्नीवर्ती, वेश्यागामी, व्याभिचारी या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब होगा वेश्यागामी। प्रश्न नंबर 28 है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास उसी त्याग पत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल का पति का व्यवहार मृणाल के प्रति कैसा रहा? कठोर, घृणित, प्रेमहीन या कोमल? तो प्रेमहीन रहा, यानी प्रेम वह नहीं करता था। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्याग पत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल का पति उससे किससे पीटता है? डंडों से, हंटरों से, थप थप्पड़ों से, बेंतों से। तो इसमें याद रखिएगा पिटाई की जो बात आई है बार बार, वो पिटाई जो है बेंतों से ही करता है। उसकी मतलब शीला की मृणाल की भाभी भी बेंतों से पीटती है, जब वो ससुराल जाती है तो उसका पति भी बेंतों से बहुत पीटता है। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्याग पत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पति द्वारा मृणाल को पीटने से मृणाल का कौन सा अंग छिल जाता है? तो उसका पीठ छिल जाता है, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर इकतीस है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्याग पत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल का अहम किस कारण से आहत होता है? अनमेल विवाह से, प्रेम के से वंचित होने से, प्रेम असफल होने से या पति के पास धन न होने से। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इकतीस नंबर का जो सही जवाब हो जाएगा प्रेम से वंचित होने से। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्याग पत्र के आधार पर बताइए कि इच्छा के विरुद्ध विवाह होने पर मृणाल ने अपने भतीजे प्रमोद से क्या कहा? मैं सुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, तेरी बुआ मर गई या तेरी बुआ धन्य हो गई। तो मृणाल जो है अपने भतीजे से कहती है कि तेरी बुआ अब मर गई।
प्रश्न नंबर तैंतीस है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल ने शीला के भाई को चिट्ठी लिखी थी, उसका उत्तर लेकर कौन आया था? तो इसका उत्तर भी लेकर प्रमोद आया था, चिट्ठी जो लिखी थी देने भी प्रमोद ही गया था। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल ने शीला के भाई का पैगाम आने पर क्या करने को कहा? उत्तर दूंगी, उत्तर नहीं दूंगी, छत से गिरकर मर जाऊंगी या जहर खा लूंगी। तो छत से गिरकर मर जाऊंगी। प्रश्न नंबर पैंतीस है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पति मृणाल के चरित्र के विषय में क्या व्यवहार करते हैं? लांछन लगाते हैं, निंदा करते हैं, गालियां देते हैं या प्रशंसा करते हैं? तो सही जवाब होगा लांछन लगाते हैं। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल के पिताजी उसे कैसे छोड़ गए थे? नन्ही में, सियानी में, अबोध में, किशोरी में। यानी मृणाल के पिताजी की मृत्यु कैसे हो गई थी? वो मैंने उस समय मृणाल की उम्र क्या थी? तो सही जवाब है उसमें बहुत बच्ची थी, नन्ही थी। जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि भाई द्वारा मृणाल को उसकी ससुराल भेज देने के बाद त्यागपत्र का कथानक कैसा है? संक्षिप्त, विस्तृत, करुण या बहुत ही करुण। यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, ये चार ऑप्शन में एक ऑप्शन आपको बताने हैं। तो कैसा है? तो इसका सही जो है बहुत ही करुण। जब वो अपने ससुराल चली जाती है तो वहाँ जाने के बाद और भी ज़्यादा दुखों में रहती है, क्योंकि उसका पति उससे प्रेम नहीं करता है और हंटरों से पीटता, बेंतों से पीटता भी है। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि कोयले वाले के प्रति मृणाल का प्रेम कैसा था? प्रसन्नता का, विवशता का, दुर्विसह का या सहन के करने के योग्य का? तो विवशता का, तो विवश थी, यानी वो विवश थी कि उसे रहना ही था। अगला प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के आधार पर बताइए कि मृणाल ने अपने भतीजे प्रमोद से कोयले वाले को न छोड़ने पर उसके द्वारा क्या करने की संभावना प्रकट की? जहर देने की, मार डालने की, पीटने की या भूखा रखने की? तो कहती है कि मुझे मार डालो। क्या कहती है? मुझे मार डालो, यह कहती है मृणाल अपने भतीजे से। आज का अंतिम प्रश्न है, जैनेंद्र कुमार के उपन्यास त्यागपत्र के अनुसार बताइए कि शीला के भाई के प्रेम के कारण बदनाम हो जाने पर मृणाल क्या करती है? रोती है, चुप रहती है, छत पर खटोला डालकर लेटी हुई चीज़ें, लेटी हुई चीलें देखती थी, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब छत पर खटोला डालकर लेटी हुई, लेट मतलब लेटी हुई क्या करती है, चीलों को वो आकाश में देखती है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न थे। मुझे उम्मीद है कि यह क्लास आपके लिए बहुत ही बेहतर साबित होगा। तो जो भी साथी bihar stet paper 2 की अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं तो Bharti Vision Classes पर उपलब्ध है, आप ले सकते हैं।